Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही टेस्टी सी चटनी की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि महाराष्ट्र की फ़ेमस thecha की चटनी है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाता है। सबसे पहले हम तवा को गैस पे चढ़ा देंगे। इसके बाद इसमें हम मूंगफली डालेंगे। जितना मूंगफली आपको चाहिए आप डाल सकते हैं। इसके बाद हमें इसमें लहसुन ऐड करना है और हरी मिर्च ऐड करना है। हरी मिर्च आप ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा, मैंने थोड़ा कम इसलिए किया है कि मैं बच्चों के लिए बना रही थी। तो इसके बाद इसमें हमें एक चम्मच कोई भी सा ऑयल जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो डाल दीजिए। इसके बाद एक चम्मच जीरा डालना है, अच्छे से इसे भून लेना है और इसके बाद इसे एक खल में ट्रांसफ़र कर लेना है। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा और उसके बाद इसे अच्छे से कूट लेना है। इसे मिक्सी में बिल्कुल भी नहीं पीसना है, इसे बस इसी तरीके से खल में कूट लेना है। और बस पाँच मिनट में हमारी ये thecha की चटनी बनके तैयार है, जो कि खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। अगर सब्जी नहीं भी है तो आप इसे पूड़ी पराठे किसी के भी साथ खा सकते हैं और खाने में तो टेस्टी लगती है, साथ के साथ आप इसे स्टोर करके 10 से 15 दिन फ्रिज में भी रख सकते हैं। और आप चाहें तो इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। टेस्ट के अकॉर्डिंग चीज़ों को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आपका खाने का मन हो उस हिसाब से। और ये चटनी बहुत ही अच्छी लगती है, मूंगफली वगैरह या भूंजे वगैरह के साथ भी बहुत ही टेस्टी लगती है। मैंने स्पेशली इसे एक बेसन के चीले के साथ खाने के लिए बनाया था बच्चों के लिए इवनिंग स्नैक्स में। तो इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए होगी तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट मंडे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching. Please like, share, subscribe.